बनता है, सम्मान अगर पाना है तो पहले हमें देना पड़ेगा, क्योंकि किस्मत कभी किसी को कुछ नहीं देती। हाँ, एकदम सही बता रहा हूँ, किस्मत कभी किसी को कुछ भी नहीं देती, वो तो सिर्फ लौटाती है। उदाहरण के तौर पे अगर आप किसी को आप बोल रहे हो तो आप ही बोलेगा वो, और अगर कहीं इधर इधर बोले तो वो क्या करेगा, है ना, आप एक दोगे तो चार दे देगा, है ना। चाहे गाली की बात करें चाहे थप्पड़ की बात करें, नमस्कार करोगे तो कार आएगी, है ना। तो चलिए, मैं Ramnarayan Prajapati आज की शानदार जूम सेशन में आप सभी लोग का हार्दिक अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं हमारे dmpl फैमिली में। जितने भी नए मेंबर आए हैं, जितने भी नए मेंबर्स हैं, मैं चाहूंगा हमारे पुराने साथियों से कि उनके लिए जबरदस्त डिजिटल ताली बजाइए, फिजिकल ताली भी बजाइए। और जितने भी नए साथी हैं उनसे भी मैं चाहूंगा कि हमारे जो पुराने साथी हैं जिन्होंने ये मौका दिया आपको, जिनके कारण आज आप इस सेशन को अटेंड कर पा रहे हो, उन सभी को धन्यवाद दीजिए। ताली बजा सकते हैं आप उनके लिए, क्योंकि अगर वो आपको नहीं बताते इस बिजनेस के बारे में तो शायद आपको पता ही नहीं चलता कि कोई ऐसा भी बिजनेस है जहां पर एक साथी पढ़ा लिखा आदमी इकहत्तर लाख तिरसठ हजार रुपया कमा चुका है। जो साइकिल से कभी तीन सौ रुपया के लिए काम करने के लिए जाता था वो आज कार मेंटेन करता है। जिसके पास सब्जी लेने के लिए पैसा नहीं था वो आदमी आज चीजों को सब्जी की तरह खरीद पा रहा है। मौका अगर नहीं देते तो आज आपको जानने का मौका नहीं मिलता। और आगे भविष्य में हमें कैसे अपने लाइफ को, कैसे हम अपने परिवार को, कैसे अपने माँ बाप को, कैसे अपने बीवी बच्चों को, कैसे अपने भाई बहन को, हम उनकी जरूरतों को, उनके सपनों को पूरा करा सकते हैं, हम कैसे उनकी मदद कर सकते हैं। क्योंकि दूसरे काम में तो आदमी अपने ही परिवार को नहीं पाल सकता, भाई बहन की तो बात ही दूर की है, माँ बाप की तो बात ही दूर की है। आज टीवी में बताया जाता है कि लोग अपने माँ बाप को वृद्धाश्रम में छोड़ देते हैं। एकमात्र इकलौता बिजनेस है ये इंडस्ट्री जहां पर लोग अपने माँ बाप नहीं बल्कि हजारों लोगों के माँ बाप को पाल सकते हैं, भटके हुए लोगों को सही रास्ता दिखा सकते हैं। तो ऐसी इंडस्ट्री में आप सभी लोग का स्वागत है। और dmpl एकमात्र ऐसा दुनिया में बोलना चाहूंगा, क्योंकि बहुत सारे हमने देखे हैं, दुनिया के इकलौता ऐसा सिस्टम है जो 80 साल के लोगों को भी पैसा कमाना सिखाता है।
जो चल नहीं सकते उन लोगों को भी पैसा कमाना सिखाता है। हाउस वाइफ जिनके घर से निकलने में पाबंदी, उन लोगों को पैसा कमाना सिखाता है। जॉब पर्सन जो आर्मी में है, बॉर्डर में है, उन लोगों को पैसा कमाना सिखाता है। वहां से रह के भी वो लोग पैसा कमाते हैं। और तो और विदेश में रह के भी आदमी dmpl में पैसा कमा रहा है। मैंने एक दिन देखा था, साउथ अफ्रीका से हमारे साथ बिजनेस पार्टनर हैं, सऊदी अरब से हमारे साथ बिजनेस पार्टनर हैं, सिंगापुर से हमारे साथ बिजनेस पार्टनर हैं। बहुत कम टाइम में सौ से ज्यादा लोगों ने यहाँ से कार्य अचीव किया, ऐसा पहला कंपनी है, है ना। बहुत सारी कंपनियां तो दस साल बाद विदेश गई, लेकिन dmpl एकमात्र कंपनी है जो एक डेढ़ साल के अंदर तीन चार देशों में जा चुकी है। क्योंकि मैं खुद देख चुका हूं पोस्टर सिंगापुर का, सऊदी अरब का, साउथ अफ्रीका का। तो आप अंदाजा लगा सकते हो दोस्त कि उस सिस्टम में आप आ चुके हो जहां पर इंडिया नहीं बल्कि इंडिया से बाहर के लोग वर्क कर रहे हैं। तो चलिए मैं आज लेके चलता हूं आपको कि dmpl में सही shuruwat kaise karna hai। उसके लिए आपको अपने मोबाइल को रोटेट करना है। तो सबसे पहले आप लोग स्वागत है और आपकी सफलता ही हमारी पहचान है, ऐसा कहना है हमारे dmpl के तीनों डायरेक्टर सर का। और एक बार आप उनको धन्यवाद कर सकते हैं दिल से कि अगर उनके दिमाग में विचार नहीं आया रहता तो आज हम लोग एक साथ बैठ के नहीं कर पा रहे थे और मैं साइकिल से ही जाते रहता तीन सौ रुपये के लिए काम करने के लिए। तो आपकी सफलता ही हमारी पहचान है, ऐसा बोलना बहुत बड़ी बात है, क्योंकि लोग तो अपनी सफलता के पीछे भागते हैं, आपकी सफलता के बारे में कौन सोचेगा। तो यहाँ पर dmpl के तीनों डायरेक्टर सर सोचते हैं। अब आज का जो हमारा सेशन है dmpl में sahi shuruwat kaise karen, उसके ऊपर हम लोग चर्चा करने वाले हैं। तो सबसे पहला सही शुरुआत करने से पहले आपसे जानना चाहेंगे कि आप क्यों इस सेशन में आए हो और क्यों dmpl को ज्वाइन किए हो, क्यों आप तीन हजार दिए हो या नौ हजार दिए हो या इक्कीस हजार दिए हो, क्यों? कहीं ऐसा तो नहीं है कि बस आईडी लगा दो और सेकंड दिन से पैसा आएगा, हर दिन पैसा आते रहेगा। क्योंकि बहुत सारे लोग छोटी सोच भी लेके आ जाते हैं और बोला जाता है कि छोटी छोटी सोच और पैर की जो मोच है ना, वो जीवन में कभी आगे नहीं बढ़ने देती। छोटी सोच और पैर की मोच जीवन में कभी आगे नहीं बढ़ने देती। तो यहां पर अगर आप इस बिजनेस को ज्वाइन किए हो तो क्यों ज्वाइन किए हो? क्या आपके पास कोई बड़ा लक्ष्य है?
या चाचा ने बोला तो कर लिए, मामा ने बोला तो कर लिए, बुआ ने बोला तो कर लिए, या जी बी किसी ने बोला तो आप कर लिए, या टाइम पास करने के लिए कर लिए। मैं बता रहा हूं, यहाँ इस बिजनेस से मैं इकहत्तर लाख तिरसठ हजार रुपए इनकम कर चुका हूं। इस बिजनेस में आने से पहले मैं साइकिल से काम करने के लिए जाता था। तो आप क्यों आए हो? क्या आपके पास कोई ठोस कारण है? नहीं तो यहाँ लोग तो आते हैं बिना कारण के कि यार आईडी लगा देता हूं रोज पैसा आएगा, लेकिन भैया बिना सीखे तो साइकिल नहीं चलती, तो पैसा कैसे आएगा? तो आपके पास ठोस वजह होना जरूरी है। जैसे अदर चीजों में लोगों का रहता है कि पुलिस बनना है तो क्यों बनना है भैया, चार बजे सुबह से उठ के क्यों दौड़ रहा है आदमी? डॉक्टर बनना है तो क्यों बनना है, बड़ी बड़ी मोटी मोटी किताबें क्यों पढ़ रहा है वो चश्मा लगा लगा के, सुबह से रात तक क्यों पढ़ रहा है? दस दस घंटे पढ़ाई करते हैं, मैं सुना हूं लोगों से मिला हूं, दस घंटे पढ़ाई क्यों कर रहे हैं? घर को छोड़ के हमारे यहाँ हमारे अंडा गांव में शैल देवी कॉलेज है, जहां पर बाहर से लोग आए हुए पढ़ाई करने के लिए। कोई झारखंड से आए, कोई रांची से, कोई कलकत्ता से, कोई वेस्ट बंगाल से, कोई महाराष्ट्र से आए, अलग अलग जगह से आए हैं। क्यों आए हैं अपने माँ बाप को छोड़ के? क्योंकि उनको कुछ करना है। तो आप dmpl में क्यों आए हो? क्यों आईडी लगाए आप? क्यों इस बिजनेस को ज्वाइन किए हो? क्यों अभी आप इस सेशन में हो? तो सबसे पहले आप 10 से 20 कारण लिखो कि क्यों, क्या आज क्या चाहते हो आप इस बिजनेस, उसको आपको लिखना पड़ेगा। लिखने के बाद में आपका सबसे पहला जो कारण होना चाहिए इस बिजनेस में गोल्ड बनने का। 10 से 20 कारण लिख लिए आप क्या क्या चाहते हैं, उसके बाद आपको पहला टारगेट रखना है गोल्ड बनने का। कारण अगर आपका क्लियर हो गया कि ये मुझे चाहिए, एक तरफ से एक लाइन से लिखना चालू कर दो आप अपने जिंदगी में क्या क्या चाहते हो। उसके बाद पहला पड़ाव आएगा कि इस बिजनेस में आपको गोल्ड बनना पड़ेगा। उसके बाद ये उदाहरण है कि आप क्या क्या चाहते हो उसके लिए। क्या आप घर बनाना चाहते हैं, क्या आप शादी करना चाहते हैं? और जिनकी हो गई उनको बिल्कुल नहीं चाहना है।
है ना। जिनकी नहीं हुई है वो लोग चाहेंगे कि यार क्या शादी करना चाहते हो, लेकिन शादी अपने दम पर, माँ बाप के पैसे में नहीं, अपने पैसे से। अगर आप लड़का हो तो आपके पास कारण होना चाहिए कि जब भी शादी होगी तो मैं अपने कार से जाऊंगा और उस शादी में जितना भी पैसा लगेगा वो मेरा होगा। मेरे मम्मी पापा और बड़े भाई जो भी रहेंगे घर के, उनको सिर्फ और सिर्फ वहां शामिल होना है। जैसे दूसरे के घर में जाते हैं ना शादी करने, अटेंड करने, तो वहां पर जाते हैं और भैया क्या है कैसे, बस वही देखते हैं। उनको ये टेंशन नहीं रहता है कि पैसा कहाँ लगाना है, क्या कैसे करना है, उनको कोई टेंशन नहीं रहता। उसी प्रकार से आपके मम्मी पापा का भी रहेगा कि इस पैलेस में शादी है पापा, इस टाइम पे हमें चलना है। क्या आप अपने मम्मी पापा को रिटायरमेंट दिलाना चाहते हैं? हाँ, ये बात आपके ध्यान में रहना बहुत ज्यादा जरूरी है कि क्या आप अपने मम्मी पापा को रिटायरमेंट दिलाना चाहते हो, क्योंकि अभी वो जो काम कर रहे हैं, क्या आपको लगता है कि उसी काम को करते रहना चाहिए? क्या आप अपने बच्चों को अच्छे स्कूल में पढ़ाना चाहते हो? हाँ, ये बात आपको समझना जरूरी है, क्योंकि जब तक आप नहीं चाहोगे तब तक मिलने वाला भी नहीं है। तो इस तरीके से जितने भी चीजें आप चाहते हो, पेन और डायरी आप उठाइए और लिखना चालू कर दीजिए कि आप क्या-क्या चाहते हो। और जो भी चाहते हो अगर आप लिखते हो तो हंड्रेड परसेंट है कि वो पूरा होगा, इस बात की गारंटी है। और जो भी चाहते हैं, जो भी आप चाहते हो, उसका आपको चित्र बनाना है, फोटो बनाना है। अगर आप घर बनाना चाह रहे हो तो घर की फोटो बनाना है, अगर आप गाड़ी लेना चाह रहे हो तो गाड़ी की फोटो चिपकाना है, अगर आप गहने लेना चाहते हो तो गहने की चिपकाना है, अगर आप इनकम करना चाह रहे हो महीने के एक लाख रुपया, दो लाख रुपया, दस हजार रुपया, पचास हजार रुपया, जो भी आप चाहते हो इस बिजनेस से, dmpl से, कि इस बिजनेस से मुझे इतना इनकम करना है, तो आप गूगल में जाइए और ब्लैंक चेक डाउनलोड कर सकते हैं और इसका, इसमें आप भर के रख सकते हो कि इतना रुपया मुझे कमाना है।
और चारों तरफ घर में चिपकाना है, क्योंकि कई बार लोगों से मिलते हैं और बोलते हैं सर बहुत पैसा कमाना है, लेकिन बहुत कितना, दो रुपया बहुत है, जिसके पास नहीं उसके लिए वो भी बहुत है। और जो आप जो भी चाहते हो उसका चित्र होना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि बिना घर बनने वाला रहता नहीं है, बनाने से पहले डिजाइन तैयार करना पड़ता है। तो इसको आपको करना है, और जो किया है उसका पूरा हुआ है कि नहीं हुआ है मैं आपको दिखाने वाला हूं। मुझे भी बताया कि यार राम नारायण जो भी चाहते हो उसका आप पहले लिखो क्या क्या चाहते हो, चाहने के बाद उसका चित्र बना लो, और चित्र बनाने के बाद उसको गोल में कन्वर्ट करना है। देख सकते हैं मैं बना के रखा था चौदह चार दो हजार इक्कीस को बाइक लेने के लिए, क्योंकि मेरे पास जो पहले बाइक नहीं होती थी, मैं खुद रेनकोट नहीं को उड़ाता था, क्योंकि प्लान बताने गए हुए हैं और अगर कहीं उसमें पानी पड़ा और वो चालू नहीं होगी तो बेइज्जती हो जाएगी, तो भैया रेनकोट उसी के ऊपर डाल देता था। मैं भीग जाऊंगा चलेगा, मैं सूख जाऊंगा, लेकिन गाड़ी अगर भीग गई चालू नहीं होगी, फिर उसको आधा एक घंटा धक्का मारना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ से इनकम करने में टारगेट रखा था एक लाख रुपया कमाने का। जब मैंने इस बिजनेस के ऊपर बुक पढ़ा, ट्रेनिंग अटेंड की, मीटिंग ट्रेनिंग में जाते गया तो विश्वास हो गया, और विश्वास होने के बाद मैंने एक लाख रुपया महीना कमाने का टारगेट रखा था और मैं एक लाख कमा भी चुका हूं। आप जाके देख सकते हो, सर्च मार सकते हो, बहुत सारे ट्रेनिंग्स हैं, बहुत सारे प्लान मैं लिया हूं जहां पर लाइव दिखाया हूं। उसके बाद टारगेट रखा था एक एक दो हजार तेईस को व्हाइट कलर के स्विफ्ट कार मैं खरीदूंगा। पहले क्या किया, चाहता क्या हूं उसको लिखा, मैं चाहता क्या हूं, इस बिजनेस में क्यों आया हूं उसको मैंने लिखा कि ये चीजें हैं। इसके अलावा भी बहुत सारी चीजें हैं जो मैं चाहता था, लेकिन जो मेन टारगेट है, जो होना ही चाहिए जिंदगी में, जो होना ही चाहिए कि बाइक तो चाहिए क्योंकि बाइक चालू नहीं हो रही है, पैसा तो चाहिए एक लाख क्योंकि घर बनाना है, शादी करना है, मेरी हो गई है भाई बहनों की, बच्चों को अच्छे स्कूल में पढ़ाना है, मम्मी पापा की हेल्प करना है, कुछ कुछ कर्जे हैं उनको खत्म करना है, तनाव मुक्त जीवन जीना है, ये सब चीजों के लिए मुझे पैसों की जरूरत थी। प्रॉब्लम के ऊपर मैं फोकस करूंगा प्रॉब्लम बढ़ जाएगी, तो पैसे के ऊपर फोकस किया कि 1 लाख रुपया महीना आने लगेगा तो मैं अच्छे स्कूल में भी पढ़ा सकता हूँ, कर्जे भी छूट सकता हूँ, घर भी बना सकता हूँ, भाई बहन की सहायता कर सकता हूँ, मम्मी पापा का सहयोग कर सकता हूँ। ये सारे चीज मेरे किससे पूरे होंगे? पैसे से। और जब पैसा अच्छा आने लगा उसके बाद मेरे पास चाहता कि भैया अब कार में चलना है, ऐसा मैं टारगेट बनाया, फोटो बनाया, डेट चिपका दिया अपने घर में, जहां मैं सोता हूं, जिधर मैं बैठता हूं। आप बार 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 बोलने से क्या होता है, या तो पूरा होता है या तो फिर दिमाग खराब होता है आदमी का कि यार क्यों नहीं हो पा रहा, मैं क्यों नहीं कर पा रहा हूं, मैं क्यों इस काम को कर रहा हूं। आपको अंदर से सवाल आना चालू हो जाएगा। और जब लोग ऐसा दुनियादारी एक से तेरे से नहीं होगा, लन फन हमका ढमका, उस समय ये ड्रीम मोटिवेट करता है कि भैया अगर मैं साइकिल से जाते रहा तो ये बाइक के ना चक्का भी नहीं आएगा, क्योंकि जो है उसी को नहीं बना पा रहे हैं, चैन कवर नहीं लगवा पा रहे हैं, कार के चक्का भी नहीं आ सकता। ये बार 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 मोटिवेट करेगा और टीम से बात करने के लिए मोटिवेट करेगा, भैया सोना नहीं है। आप भी अगर आप उसके बाद इसको पूरा करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, चलो ड्राइंग तो बना लिए कि ऐसा ऐसा हमें घर बनाना है, इस इस कलर का पेंट करना है, ऐसा ऐसा बेडरूम रखना है, लेकिन उसके लिए रॉ मटेरियल चाहिए। रॉ मटेरियल आपको चाहिए तो इस बिजनेस का रॉ मटेरियल है दोस्त लिस्ट, लोगों की लिस्ट। जैसे बहुत सारे लोगों से मिलेंगे जो ये बताते हैं कि तुमसे पहले हम कर चुके हैं, तुम आज के हो, कर लो फिर पता चल जाएगा, कितनों आए कितनों गए। ऐसा बहुत देखे हैं, हमारे बाल यूं ही सफेद नहीं हो गए हैं। हाँ, ऐसे ऐसे डायलॉग बाज मिलते हैं मार्केट में कि हमारे बाल यूं ही थोड़ी सफेद हुए हैं, हम इस फील्ड के टाइगर हैं। लेकिन बोलना कि लिस्ट दिखा दे भैया, वही मैंने किया है ना। लिस्ट क्यों बनाना मैं सब जानता हूं। और ऐसे लोगों को आप देखोगे कि हर 3 महीना वो कंपनी बदलते रहता है, जो बताया जा रहा है उसको फॉलो नहीं करता है वो।
आपको इस बिजनेस का रॉ मटेरियल ही नहीं है आपके पास, और बातें बड़ी बड़ी है तो क्या मतलब का। आपके पास होना चाहिए सबसे पहला कि आप क्यों कर रहे हो, ड्रीम क्या है आपका। दूसरा चीज होना चाहिए कि उसका आपके पास फोटो है, ड्राइंग है। तीसरा चीज होना चाहिए कि आपके पास डेट है कि किस डेट में चाहिए, और उसके बाद आपके पास होना चाहिए रॉ मटेरियल। ज्यादा दिमाग नहीं लगाना, एक नंबर तो मोबाइल में है, नंबर तो मोबाइल में है। मैं तो बहुत दिमाग वाला हूं, मेरा दिमाग बहुत तेज है, मेरी याददाश्त बहुत तगड़ी है। कब बीवी झगड़ा हो जाए और साला दिमाग कब खराब हो जाए पता नहीं। सच है, कल ही इवेंट था और बहुत सारे लोग टिकट बुक किए थे, और एक शख्स से मेरा बात हुआ, बीवी झगड़ा हो गया सर नहीं आ रहा हूं ले। तो कब झगड़ा हो जाए और कब दिमाग खराब हो जाए भाई पता नहीं। ज्वाइन किए थे कि हमको भी Govardhan sir, Prakash sir, Ravikant sir, Ramnarayan sir, BK Dewangan sir, Kshama madam, Pooja madam, बहुत सारे लोग जैसे बनना है। इन लोग छाप रहे हैं, हमको भी छापना है, लेकिन झगड़ा हो गया और दिमाग खराब। तो इसलिए आपके पास लोगों की लिस्ट होना चाहिए, कम से कम 200 लोगों की लिस्ट होना चाहिए आपको बनाना है। मैं 387 लोगों का बनाया था। उसके बाद कैसे बनाना है उसको भी समझना है, इस टेक्निक के साथ बनाना है, क्योंकि बहुत सारे लोग लिस्ट बनाने के लिए बोला जाता है तो अमिताभ बच्चन का लिस्ट बना देता है, राहुल गांधी की लिस्ट बना देता है, नरेंद्र मोदी का नाम लिख देता है। ऐसे ऐसे भी लोग हैं संसार में। भूपेश बघेल के नाम लिख देगा। सर आप ही बोले थे जिनको जिनको जानते हो नाम लिखना है करके। क्या भैया भूपेश बघेल आपको जानता है? क्या राहुल गांधी आपको जानता है? आप दिखा सकते हैं उनको प्लान? तो इस तरीके से ज्यादा होशियारी नहीं लगाना है। जिनको आप जानते हो उनका बनाना है। मतलब कि अगर आपके घर में कार्यक्रम है तो कितने लोगों को आप कार्ड देंगे, सिंपल से भाषा में। अगर आपके घर में शादी है, कोई कार्यक्रम है, तो आप कितने लोग बुलाना चाहो? क्योंकि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सर मेरी तो लिस्ट ही नहीं, जानी पहचान नहीं, मेरे दोस्त यार ही नहीं है। ठीक है, दोस्त यार कोई नहीं है तो शादी में कौन आएगा? शादी में किराए में लाएंगे क्या बाराती? अगर आपके घर में शादी हो रही तो आप कितना कार्ड देने वाले हो? तब बताते हैं सर 1000 कार्ड देंगे। तो लिस्ट बनाते समय क्या बोल रहा है आदमी, कोई दोस्त यार नहीं है, कोई जान पहचान नहीं है, मैं तो जानता नहीं, नंबर नहीं है। वाह, तो आपको सिस्टम के साथ चलना है दोस्त। अगर आप चाहते हो ना जिंदगी बदले, लाइफ को एंजॉय करना है, पूरे तीस साल काम करने से ज्यादा अच्छा पांच साल काम कर लें, तो लिस्ट तक बनाना है, नाम लिखना है, रिलेशन लिखना है, काम लिखना है और कहाँ रहते हैं उसको लिखना है और मोबाइल नंबर। बहुत करीबी लोगों का सबसे पहले लिखना है, जो बहुत करीबी हैं। अगर आपके घर में शादी रहे तो सबसे पहले वो लोग आते हैं, दो दिन पहले, चार दिन पहले। अगर लड़की देखने जाना है तो सबसे पहले जिनको आप बुलाते हो, लड़का देखने जाते नहीं है, घर देखने जाते हैं जिनको आप बुलाते हो, कोई कार्यक्रम रहता है किसी प्रकार का, आपके घर में खुशी का माहौल रहता है, तो जिनको आप सबसे पहले बुलाते हो कि आपको तो आना ही पड़ेगा। फिर थोड़े करीबी लोग जो सिर्फ बारात में जाते हैं, गाड़ी रेडी है, बस आ गई, उसी समय वो लोग आते हैं, उन लोगों का बनाना है। उसके बाद कभी कभार मिलने वाले लोग, हाँ, जिनको बस नमस्कार करते हैं, कार्ड भी नहीं देते हैं, समझना बात को, जिनको हम कार्ड भी नहीं देते हैं, अपने शादी में नहीं बुलाते हैं, लेकिन नमस्कार बोलते हैं, जय राम बोलते हैं, गुड मॉर्निंग बोलते हैं, प्रणाम बोलते हैं, उन लोगों का लिखना है तीसरे नंबर पे। तो अगर इस तरीके से अगर आपने बनाया, बनाने के बाद अपने सीनियर को दिखाना है कि ये सर मेरी लिस्ट तैयार है, अब आगे क्या करना है। अब कौन बनाया था लिस्ट, हो सकता है कि हमको बता रहे हैं और खुद नहीं बनाए होंगे। देख सकते हो मैं यहाँ पर खुद लिस्ट बनाया था और बनाने के बाद सेलेक्ट भी किया था, आप देख सकते हो ग्रीन पेन से मैंने टिक लगाया है, ब्लैक पेन से लगाया है। ग्रीन पेन से लगाया है मतलब उनको तुरंत मैं बता सकता हूं, और ब्लैक पेन में लगाया हूं मतलब थोड़ा टाइम बाद बताना है, उनके पास जाऊंगा तो मेरे बात को नहीं सुनेंगे। तो मैं खुद बनाया था इसलिए मैं आपको बता रहा हूं। उसके बाद सीनियर के साथ मिल के इनविटेशन करना है। आसपास के एरिया में है बीस तीस किलोमीटर के दायरा को बता सकते हो, बैठ के बता सकते हो, ऑनलाइन बता सकते हो, लेकिन स्टार्टिंग में आपको सीनियर के साथ ही करना है। कैसा रहेगा फार्मूला, आपको लगाना है कि आप कितने बजे से कितने बजे काम में जाते हो, कितना पैसा कमाते हो, खाली समय में क्या करते हो। और अगर खाली समय में कुछ भी नहीं करते हैं यार बोलते हैं तो आपको बताना है कैसा रहेगा दोस्त। उसी खाली समय का एक दो घंटा इस्तेमाल करके अगर आपको महीने का पांच से दस हजार आ जाए, बीस से तीस हजार आ जाए, उनके हिसाब से वो जितना अर्निंग करते हैं उनके हिसाब से, क्योंकि अगर हम दस हजार कमाने वाले पचास हजार कमा लोगे बोलेंगे तो उसको बिलीव नहीं होगा, विश्वास नहीं कर सकता वो आदमी, क्योंकि खुद नहीं कमाया है। और किसी पचास हजार कमाने वाले आदमी अगर हम बोल दिए पांच हजार आएगा तो उसके लिए फिर चना मुर्रा होगा। छत्तीसगढ़ी में बोलते हैं चना मुर्रा। पचास हजार तो ऑलरेडी कमा रहा है भाई, और पांच हजार और आ जाएगा कैसा रहेगा बोलोगे तो क्या है उसके लिए, चना चबेना हो जाएगा। तो ऐसा नहीं बोलना है। पचास हजार अगर कमा रहा है तो भैया वो बीस से तीस हजार रुपया का और इच्छा रखता है कि बीस तीस हजार अगर और आने लगे तो मैं एक प्लाट और खरीद लूं। उसके बाद प्लान दिखा दिए, बिजनेस प्रेजेंटेशन दे दिए, इनविटेशन सब चीज कर लिए, प्लान भी देख लिया, तो हमें यहाँ पर फॉलो अप करना है, क्योंकि द गोल्ड गोल्ड कब बनेगा, वो गोल्ड कब आएगा फॉलो अप से। कभी भी प्रेजेंटेशन बस से लोग नहीं आते हैं, उनसे हमें बात करना पड़ता है, फॉलो अप करना पड़ता है, और no follow up no result. बहुत सारे लोग लिंक तो भेज दिए हैं, वो सामने से खुद बोलेगा, सामने से खुद बोलेगा, ऐसा सोचते हैं। तो भैया चाहे जितना बढ़िया शॉपिंग मॉल खोल दो आप, लेकिन शटर मत उठाना। अरे यार मेरे पास तो इतना बढ़िया बढ़िया डिजाइन है, सामान है, बढ़िया है, शटर बंद रखता हूँ, लोग घर में आएंगे पैसा रख ले, दे दे सामान। ऐसा कभी होने वाला नहीं है। और यकीन नहीं है तो आप टीवी में जाकर देख लो, लक्स साबुन कब से चल रही, डेटॉल कब से चल रही, कोलगेट कब से चल रहा है, नवरत्न तेल कब से चल रहा है, जब हम लोग पहली क्लास में थे तब से चल रहा है, और आज भी टीवी में आ रहा है। क्यों? क्योंकि वो ना लोगों को बता रहा है, हर दिन सुबह से लोगों को ना समझा रहा है। तो यहाँ भी हमें अपने बिजनेस के बारे में बार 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 लोगों से चर्चा करना पड़ता है। एक बार में कोई भी आदमी नहीं समझ पाता, एक बार में कोई भी आदमी विश्वास नहीं करता। हमें आगे से उनसे बात करना पड़ता है कि यार आपको मैंने जो प्रेजेंटेशन भेजा था उसमें से आपको क्या क्या अच्छा लगा। अगर आप नए हो तो आप अपने सीनियर को बात कराना सीनियर से कि दोस्त से मेरे सीनियर इस बिजनेस में काफी समय से काम कर रहे हैं, मेरे जैसे हजारों लोगों को सपोर्ट कर पा रहे हैं, सैकड़ों लोग सपोर्ट कर पा रहे हैं और खुद सक्सेस हैं और बहुत सारे लोगों को सक्सेस दिला रहे हैं। तो मैं दो मिनट सर से टाइम लिया हूं आपको बात कराने के लिए कि आपको क्या क्या अच्छा लगा आप बता देना। तो सीनियर को पता है उनको क्या बात करना है, वो बात करके उनके जो भी ऑब्जेक्शंस रहेंगे उनको वो क्लियर करेंगे और आपके लिए आईडी निकाल के दिखाएंगे।
उसके बाद फॉलो अप होने के बाद क्या होगा, मान लेते हमने 10 लोग 100 लोग को दिखाया, 80-20 रूल्स काम करता था, यहाँ पर समझना है उसमें भी एक और चक्कर है। तीन टाइप के लोग हैं, थ्री टाइप पीपल्स। सबसे पहला 10% लोग ही हैं जो तुरंत डिसीजन ले सकते हैं। हाँ, आप एकदम सही सुन रहे हो। 20 लोगों को अगर आज मैंने इनविटेशन किया तो उसमें से 10% बस लोग हैं जो डिसीजन ले सकते हैं और 80% लोग हैं जिनका डिसीजन पेंडिंग रहेगा। पापा से पूछ के बताऊंगा, मम्मी से पूछ के बताऊंगा, मैं बिना अपने मिस्टर से पूछे कर ही नहीं सकती। वो बेचारा मिस्टर परेशान है, वो परेशान है, ऐसा नहीं करना है वैसा नहीं करना है, और वो मैडम क्या बोल रही है, मैं बिना मिस्टर से पूछे कर ही नहीं सकती। सही है अपने जगह में, क्योंकि हर अच्छे काम के लिए पूछना ही पड़ता है और जो नहीं करना है उसके लिए कोई पूछना ही नहीं पड़ता। यहाँ जिंदगी बदलने की सवाल है तो उनको पूछना पड़ेगा, लेकिन जहां पर नहीं पूछना है, इंस्टाग्राम में चैटिंग नहीं करना है, उसको बिना पूछे करेंगे। इंस्टाग्राम में लाइव नहीं जाना है, फेसबुक में चैटिंग नहीं करना है, गपशप नहीं मारना है, क्राइम अलर्ट नहीं देखना है, इधर उधर की बातें नहीं करना है, चारी चुगली नहीं करना है, सास की बुराई नहीं करना है, उसको बिना पूछे करेंगे। मिस्टर से परमिशन की जरूरत नहीं है और उसकी बैंड बजा देंगे बेचारे की। तोर दाई है माँ कसम, मर्जी कल वाला आगे एक से एक। लेकिन जब जिंदगी बदलने की बात आती तो क्या बोल रहे, वही मैडम पूछना पड़ेगा, मिस्टर बिना पूछे कुछ नहीं कर सकती। बच्चे जो स्टूडेंट है वापस पूछे बिना नहीं होगा। और बेटा बाइक में धर के गार्डन गया है, वापस पूछ के गया है, पापा आज मैं वो घूमने जा रहा हूं करके, बियर बार में गया है, वापस पूछ के गया है। तो इस टाइप के 80% लोग मिलेंगे। 10% लोग हैं जिनको अपने मम्मी पापा भाई बहन बीवी बच्चे माँ बाप को अच्छे से रखना है, वो तुरंत डिसीजन ले लेगा। लेकिन 80% नहीं ले पाएंगे और 10% कभी भी नहीं ले पाएंगे, क्योंकि बाप दे रहा है खाने को तो बेटा क्यों जाए कमाने को। सही है, ऐसे लोग भी मिलते हैं भाई। 10% लोग कभी नहीं करेगा। सबसे पहला वो बोलेगा कि आप पहले कर लो, आप पहले सक्सेस हो जाओ, फिर मेरे को बताना, तुमको आएगा तो मेरे को बताना, तुमको आएगा तब दिखाना, तब मैं करूंगा। ले नहीं आते पहली कमा लेता ना हमन ला बतावे तो रही तान हमन जुड़ जाओ।
इस टाइप का आएगा। उसके बाद जब आपको आने लगेगा, कितना है, दस हजार, बस इतना ही, एक लाख हो जाएगा तब बताना। जब एक लाख हो जाएगा तो ठीक है ना, मैं कर रहा हूं पैसे जुगाड़, ऐसे बोलेगा। और जब आप दस लाख कमा लोगे, टीम अच्छा बना लोगे, डायमंड बन जाओगे, तब क्या बोलेगा, आप सिर्फ तुमको ही आ सकता है, मेरे को तो आ ही नहीं सकता। आप सिर्फ तुमको ही आ सकता है, मेरे को नहीं आ सकता। तुम्हारी किस्मत बढ़िया था, तुम पहले जुड़ गए इसलिए तुमको आ रहा है। ये दस परसेंट ऐसे मिलेंगे। तो ये अगर आपको मालूम रहा, आपके दिमाग में बात समझ में आई, दस परसेंट लोग तुरंत डिसीजन लेंगे। जो अपने दम पे जिंदगी जी रहा होगा वो आदमी डिसीजन लेगा। और जो माँ बाप हस्बैंड के पैसे में होंगे वो लोग क्या करेंगे, कौन करे भैया काम, क्यों दिमाग खराब करें जब ऐसे मिल रहा है तो, है ना, वो सोचेंगे देखेंगे बोलेगा। और दस परसेंट लोग बाप दे रहा है खाने तो बेटा क्यों जाए कमाने के भैया, काहे तकलीफ उठाए, वो ऐसा करेगा। तो आपको समझना है दोस्त, अगर इस टाइप से लोगों से मुलाकात हो रही तो कि ये होगा ही होगा, पार्ट है। इसके बाद एटी ट्वेंटी का रूल्स आपको ध्यान में रखना है कि सौ लोगों को अगर हम बताते हैं तो बीस परसेंट लोग ही काम करने वाले हैं, आएंगे इस बिजनेस में, अस्सी ऑब्जेक्शंस में रहेंगे। तो ये मालूम होना जरूरी है, क्योंकि अगर आपको पता है ट्रैफिक रूल्स तोड़ने पर पांच सौ फाइन है, बिना हेलमेट के गाड़ी चलाने पे पांच सौ फाइन है, हाँ, और सीसीटीवी कैमरास देखा जा रहा है बहुत सारे जगहों में, बहुत सारे शहरों में। सऊदी अरब के बारे में बताया जाता है कि वहां कोई पुलिस नहीं है, वहां पर सब चीज टेक्नोलॉजी से है। सिग्नल पे कैमरा लगा है, अगर आपने तोड़ा तो अकाउंट से पैसा कटा और आपको मैसेज आया। गलत जगह गाड़ी पार्किंग किए, पैसा कटा। वहां ये नहीं बोला जाएगा कि सेटिंग कर ले, लेंस आप दो सौ ले ले, गरीब आदमी छोड़ दे ना भैया, गरीब हो चाहे अमीर हो, गलती किए हो तो जुर्माना तुरंत ऑन the spot. अगर आपको पता है कि मैं बिना हेलमेट के गाड़ी चला रहा हूं और पुलिस वाला देखा तो भैया पांच सौ देना ही पड़ेगा, रूल्स है, आपने कानून तोड़ा है। तो यहां पर आपको मालूम होना चाहिए कि सौ लोगों को बताऊंगा, अस्सी लोग नहीं करेंगे, बीस लोग करेंगे। अब अगर आज बीस लोगों को बताए और अगर एक भी ने नहीं किया तो क्या होगा, तकलीफ में आ जाओगे। खुश हो जाना है भाई कि अब साठ ही लोगों की ना सुनना है, अस्सी में से साठ ही बचे, बीस खत्म। कल बताए आपने कोई नहीं किया तो क्या होगा, चालीस गए, अब चालीस को ही सुनना है। जैसे हम कभी भी यात्रा करते हैं, मान लेते हैं कि दुर्ग से निकले और रायपुर जाना है, अब हम कुम्हारी पहुंच गए, आधे बीच में 20 किलोमीटर आ गए, कितना उसमें क्या देखते हैं, कितना बचा हुआ है। कभी भी हम कहीं भी जाते हैं तो क्या चीज देखते हैं, कितना बचा है, कितने किलोमीटर और बचा है। याद करो जब रास्ते में चलते हैं, लंबा सफर रहता है, 100 किलोमीटर का, 50 किलोमीटर का, तो क्या चीज देखते हैं हम लोग कि अब कितना बचा है और कितना बचा है और कितनी देर लगेगी। तो यहां पर अगर आपको स्टार्टिंग में ना मिल रहा है तो आपको क्या देखना है, और कितना बचा है, 80 पूरे होने में कितना बचा है। हो सकता है 80 के बाद 20 के 20 कर लें। और ऐसा जब भी होगा तो आपको उत्साहित रहना है, निराश नहीं होना है। रूल्स आपको पता चल गया, अब उत्साहित रहना है। क्यों उत्साहित रहना है? इसके लिए आप आए क्यों इस बिजनेस में, क्यों स्टार्ट किए हैं? अच्छा घर चाहिए, गाड़ी चाहिए, गहने चाहिए, पैसा चाहिए, ये सब चीज के लिए आए हैं। तो अगर ये इतना आसान रहता, अगर इतना ये आसान रहता, लाखों रुपए की इनकम करना अगर इतना आसान रहता तो गली के हर आदमी कमा रहा होता ना भाई, हर आदमी कमा रहा होता ना। ये इतना आसान नहीं है, लेकिन नामुमकिन भी नहीं है, क्योंकि मैं खुद कमाया हूं। हमारे जैसे हमारे कंपनी में 100 से ज्यादा लोग हैं जिन्होंने कमाया है। तो सफलता तो मुश्किलों के पार ही आती है। और जितना बड़ा आपका लक्ष्य होगा, जितना बड़ा आपका सपना होगा, उतना ही बड़ा चैलेंज भी होगा, उतना ही बड़ा आपको चैलेंज भी होगा दोस्त। क्योंकि हमेशा मोती जो है ना समुद्र खाई में पाया जाता है, ऊपर नहीं तैरता वो। जो मोती है वो समुद्र के खाई में पाया जाता है। तो ये सब चीज आपको ऐसी ऊपर में नहीं मिल जाएगा। आज आईडी लगाया और कल से 10,000 डेली ना, लेकिन आ भी रहा है। जो टिके हुए हैं, जो इस बिजनेस से टिके हुए हैं, पैर जमा के उनको आ रहा है। तो आपको उत्साहित इसलिए रहना है भैया कि मैं बड़ा चीज करने के लिए, और बड़ा चीज करने के लिए तो सीखना पड़ता है। और बोलते हैं जिंदगी तो अपने दम पर जी जाती है। हाँ, जिंदगी तो अपने दम पर जी जाती है, दूसरों के कंधे पर तो जनाजे उठा करते हैं। जिंदगी तो अपने दम पर जी जाती है, दूसरे के कंधों पर सिर्फ और सिर्फ जनाजे उठा करते हैं। और ये मैं नहीं बोल रहा हूं, ये भगत सिंह का कहना है। और उन्होंने ऐसा करके दिखाया अपने जिंदगी को कि आज भी नाम लिया जा रहा है। तो यहां पर अगर आप आए हो, अगर आप इस बिजनेस में आए हो, आपका सपना है, तो आपको सीखना पड़ेगा।
तो सबसे पहला काम है तीन महीने तक टिके रहना। सबसे पहला काम है सब चीज करते करते आपको तीन माह तक टिके रहना है। हर दिन मॉर्निंग की ट्रेनिंग अटेंड करना है और खुद प्लान दिखाना सीखना है। हर सप्ताह अपने घर या गांव में होम मीटिंग करना है या तो कराना है ताकि माहौल बने। जब आप अपने घर में आसपास के लोगों को प्रेजेंटेशन दिखाओगे, अपने गांव में जब आप दिखाओगे, गांव से फिर आप शहर निकलोगे, दूर दूर जाओगे, तो ये चीजें आपको करना ही करना है। उसके बाद में हर महीने एक अचीवमेंट लेना है। अगर आपको इस बिजनेस में बड़ा करना और अपने सपने को पूरा करना है तो हल्के अचीवमेंट लो, या चाहे किसी सामान को खरीदो, या चाहे आप कहीं घूमने फिरने जाओ, एक, एक हर महीने लेना है। और अगर आप पहले इस बिजनेस में आए हो तो सबसे पहले तो आपको गोल्ड बनना है, वो आपके अचीवमेंट है। उसके बाद अगर आपके पास मोबाइल नहीं तो मोबाइल लेना, वो अचीवमेंट है। अगर आप घूमने फिरने के लिए नहीं निकल पाए हो तो आपको घूमना फिरना है। कोई ना कोई एक अचीवमेंट आना चाहिए इस बिजनेस से, क्योंकि जो दिखता है वही बिकता है। तो ये आपको करना है। उसके बाद आप तीन महीना तक कैसे टिकेंगे, ये भी बात है ना। पैसा ही नहीं आ रहा है सर तो कहां से टिकेंगे, हमारे साथ तो आदमी नहीं जुड़ पा रहे हैं तो कैसे टिकेंगे, क्यों मीटिंग ट्रेनिंग अटेंड करेंगे। तो आपको अपने माइंड को सेट करना है भाई कि ये एटीएम मशीन नहीं है, गए और लगाए और डाले और पैसा आएगा। यहां पर सीख कर करना पड़ेगा। तो माइंड सेट करके रखना है कि यार इन लोगों को आया है तो मेरे को भी आएगा, और मैं बड़ा चीज चाह रहा हूं तो बड़ा चीज करने के लिए हमें बड़ा टाइम देना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा। तो पहले शुरुआत के फर्स्ट 90 डेज आपके माइंड में सेट होना चाहिए, माइंड सेट रहना चाहिए कि मुझे इस बिजनेस को समझना है, सीखना है, एक एक स्टेप को सीखना है, प्रैक्टिकल करना है। माइंड सेट होना चाहिए कि शुरुआत के तीन महीने हमें सीखना है, प्लान दिखाना सीखना है, फॉलो अप करना सीखना है, होम मीटिंग लेने सीखना है, ट्रेनिंग्स में लोगों को कैसे लाएं ये सीखना है, बुक पढ़ना है, ये सब चीज हमें सीखना है। उसके बाद नौ महीने आपके पास स्किल सेट, स्किल सेट के ऊपर काम करना है, सीखना है चीजों को, परफेक्ट बनना है, जो कर रहे हैं उसको अच्छे से करना है। जैसे आप प्लान दिखा रहे हो तो उसको अच्छे से दिखाना सीखना है।
90 डेज माइंड सेट होना चाहिए आपको कि इस बिजनेस में टिकना है, हर दिन ट्रेनिंग अटेंड करना है, बुक पढ़ना है, लोगों से मुलाकात करना है, सीनियर से बात करना है, ये सारे चीज आपके माइंडसेट होना चाहिए कि 90 दिनों तक मैं किसी भी आदमी के बात को जो निगेटिव बोलते हैं उनको अपने तक पहुंचने नहीं दूंगा। अगर पिताजी भी आग बोले कि बेटा तू क्या फालतू काम कर रहा है तो मैं नहीं सुनूंगा। अगर पड़ोसी बोले तो नहीं सुनूंगा, मम्मी बोले तो नहीं सुनूंगा, और कोई कोई भी बोले तो मैं नहीं सुनूंगा। ये आपके अंदर माइंडसेट होना चाहिए, क्योंकि अगर माइंडसेट तगड़ा रहेगा, रूट अगर आपका सही है तो फ्रूट सही आएगा। रूट अगर आपका सही है तो फ्रूट सही आएगा, और अगर रूट सही नहीं है फिर क्या करना पड़ेगा? प्रिपेयर, दवाई बूटी डालना पड़ेगा, है ना, दवाई डालना पड़ेगा। और जब दवाई डालेंगे तो उसको क्या करना पड़ेगा, जब फ्रूट आएगा उसको भी रिपेयर करना पड़ेगा, उधर भी डालना पड़ेगा। मतलब अगर माइंडसेट तगड़ा नहीं रहा कि इस बिजनेस से क्या करना है, क्या लेना है, क्या होगा, फिर मनाना पड़ेगा। और आपके सपने के लिए दूसरा आदमी मनाए, इससे बड़ी शर्म के बात क्या है भाई। अगर आपके सपने के लिए दूसरा आदमी बताए कि कल मीटिंग है, चलना है, अगर आपको मीटिंग में ले जाने के लिए उसको पैसा देना पड़ रहा है तो फिर क्या है, वो रिपेयर कर रहा है। माइंडसेट आपका नहीं है कि आप गाड़ी में चलोगे, माइंडसेट आपका नहीं है कि आप 1 लाख रुपया कमाओगे, माइंडसेट आपका नहीं है कि आप अपने मम्मी पापा का रिटायरमेंट दिलाओगे, माइंडसेट आपका नहीं है कि आप बच्चों को अच्छी लाइफ दोगे, माइंडसेट आपका नहीं है कि आप करके दिखाओगे। फिर वही भगत सिंह वाला उदाहरण कि जिंदगी तो अपने दम पर जी जाती है दोस्त, दूसरे कंधे पे ना जनाजे जाते हैं। अगर आपको दूसरा आदमी मोटिवेट कर रहा है, आपकी परिस्थिति आपको मोटिवेट नहीं कर रही है, तो मतलब साफ है कि हम जनाजे में हैं, चलती फिरती हुई डेड बॉडी है। तो यहां पर आपको फर्स्ट 90 डेज टिके रहने का आपको कमिटमेंट चाहिए। उसके बाद 9 महीने और सीखना ही पड़ेगा। सीखना तो पूरे लाइफ है, लेकिन 9 महीने फिर उसको अच्छे से करना सीखना है हमें, क्योंकि यहां पर एक उदाहरण है बहुत शानदार कि कोई भी चीजें जैसे सिगरेट जब पहले दिन पीता है आदमी, पहले दिन उसको उल्टी नहीं आती। जब वो शराब पीता है तो उसको पहले ही दिन नहीं होती। वो जब करते जाता है, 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 रोज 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 रोज, तो एक दिन फिर पता चलता है भैया कैंसर हो गए। तो यहाँ पर भी है, जब हम हर दिन हर दिन करेंगे तो एक दिन अमीर भी बनेंगे, क्योंकि नशा करना है अगर आपको ना तो मेहनत वाला करो, नशा करना है अगर आपको तो मेहनत वाला करो दोस्त, बीमारी भी सक्सेस की लगेगी। हाँ, जैसे इन लोगों ने सिगरेट पिया, दारू पिया, तो क्या हुआ, लीवर चला गया ना। तो यहाँ पर देख लो आप, बहुत सारे उदाहरण है कि एक दिन में कोई चीज नहीं होती। एक दिन चाहे जितना भी खा लो आप, एक दिन में आप मोटे नहीं हो सकते।
या एक दिन में पतले भी नहीं हो सकते, तो फिर अमीर कैसे बनेंगे? आपको हर दिन करना पड़ेगा। और एक हजार दो हजार रुपए कमाने से क्या होगा? यहां पर आपको समझना है जियो के मालिक से, एक दो हजार कमाने में इतना व्यस्त नहीं रहना है भाई। टाइम नहीं है, टाइम नहीं है, टाइम नहीं है। आज यहां पर देखो छह पैसा एक मिनट का लिया करते थे, आज तो इसका डबल तिबल हो गया है। 500 मिलियन से ज्यादा ग्राहक हैं जियो के। यहां पर समझदारी है दोस्त कि एक दो हजार रुपए कमाने के चक्कर में नहीं पड़े रहना है, नहीं पूरे जिंदगी करना पड़ेगा। अकेले मेहनत करके एक हजार रुपए कमाने से अच्छा अमीर नहीं बनोगे, बल्कि एक हजार लोगों को बिजनेस देकर उन लोगों से सौ सौ रुपए कमाओगे तो पक्का अमीर बन सकते हो। हाँ, अकेले एक हजार रुपए कमाने से अमीर नहीं बनोगे, बल्कि एक हजार लोगों को बिजनेस देकर उन लोगों से सौ सौ रुपये अगर आप कमाओगे तो आप पक्का अमीर बन सकते हो। तो ये आपके अंदर माइंडसेट होना चाहिए। उसके बाद एक छोटा सा कहानी है कि एक बार एक दयालु राजा रहता है और वो राजा शतरंज खेल रहा होता है। जब शतरंज खेल रहा होता है तो उसी समय एक साधु आ जाता है उनके यहाँ कुछ डिमांड करने के लिए। पुराने जमाना की बात है। साधु जैसे ही आता है तो राजा बोलता है, जी बोलिए क्या चाहते हैं आप? राजन मैं आपसे कुछ मांगना चाहता हूं। साधु बोलते हैं बिल्कुल आप बोल सकते हैं, क्या चाहते हैं आप, मुझसे कुछ भी मांग सकते हैं। लेकिन साधु बोलता है मुझे कुछ अनाज के दाने चाहिए। राजा बोलता है नहीं नहीं आप कुछ भी मांग सकते हो, मैं राजा हूं, आप जो चाहो मैं दे सकता हूं। लेकिन साधु बोलता है नहीं राजन, कुछ ही दाने मुझे चाहिए। आप जब साधु बोलते हैं तो क्या करें महाराज, मानना पड़ेगा बात को। ठीक है भाई, कितना चाहते हो? वो बोलता है साधु की एक ये जो आप चौसर खेल रहे हो जिसमें चौसठ खाने हैं, जो शतरंज है, उसमें एक का डबल हो जाए। पहले में एक रखोगे, उसके बाद दो, दो के बाद चार, चार के बाद आठ, आठ के बाद सोलह, सोलह के बाद चौसठ, चौसठ के बाद आगे की गिनती मुझे नहीं आती, आप खुद करो। इस तरीके से होते हुए जाना चाहिए और आखिरी खाने तक जो आंकड़ा बनेगा उतने मेरे को दाने चाहिए। अब महाराजा बुलाता है, अरे क्या साधु है ना, आखिर भिखारी भिखारी करके अपने मन में सोचता है एकदम छोटा, अरे यार मैं राजा, मैं इसको कुछ भी दे सकता था, गांव दे सकता था, कई गांव दे सकता था, सोने चांदी से लाद सकता था, क्या तुच्छ सा अनाज मांग रहा है। सैनिकों को बुलाता है और बोलता है कि जितना मांग रहे इसको दे दो, विदा करो। और जब वो गिनना चालू करते हैं गिनना जब वो चालू करते हैं तो आखिरी खाने तक जाते जाते उतना दाना बना ही नहीं है, उगाया ही नहीं गया था उनके राज्य में। और गिनने के बाद बताया जाता वो जितना दाने मांग रहा है ना, उतना हमारे राज्य में आज तक पैदा नहीं किया गया है। या तो आप ना खुद करके देखो गुना, चौसठ बार करके देखना, एक का दो, दो का चार, चार का आठ, आठ का सोलह, चौसठ बार आप करके देखना कितना होगा अरबों में। तो यहां पर इस कहानी से हम सीख सकते हैं दोस्त कि हम उस बिजनेस में आ चुके हैं जहां पर हम दो लाते हैं और दो को चार बनाना सिखाते हैं और चार को आठ और आठ का सोलह, और एक समय ऐसा होगा कि आपके नीचे में लाखों करोड़ लोग काम करेंगे और हर एक आदमी से आपको पैसा आ सकता है। अब इसके लिए इसके लिए बस एक चीज करना है हमें कि एक्स्ट्रा कॉलिंग और एक्स्ट्रा मीटिंग, एक्स्ट्रा कॉलिंग और एक्स्ट्रा मीटिंग हमें करना पड़ेगा। जैसे साधु ने क्या बोला, एक का दो, एक का दो और दो का चार होगा। तो यहां पर आपको भी अपने कॉलिंग्स में एक को एक्स्ट्रा ऐड करना है। अगर आप दस को करने वाले थे ना, तो ग्यारह करना है, क्योंकि दोस्त हर दिन अगर एक एक भी एक्स्ट्रा करते हो, हर दिन अगर आप एक एक व्यक्ति से भी ज्यादा मिलते हो, एक एक मीटिंग भी अगर आप एक्स्ट्रा करते हो, तो तीन सौ पैंसठ दिन में तीन सौ पैंसठ ज्यादा हो जाएगा। और अगर आप तीन सौ पैंसठ ज्यादा किए और आपके टीम में अगर बीस लोग हैं जो हर दिन काम करते हैं, तो तीन सौ पैंसठ गुणित अगर बीस करेंगे तो कितना हो जाएगा? मतलब समझ के चलो दस से पंद्रह हजार प्रेजेंटेशन ज्यादा हो जाएंगे, और जब ज्यादा होगा तो पैसा भी ज्यादा आएगा। और उसके बाद फेल होने से मत डरो, फेल होने से मत डरो, बल्कि इस बात से डरो दोस्त, यदि आज मैंने प्रयास नहीं किया, यदि आज मैंने प्रयास नहीं किया तो अगले साल भी मैं उसी जगह पर रहूंगा जहां पर आज हूं। यदि आज मैंने प्रयास नहीं किया तो अगले साल भी वहीं पर रहूंगा जहां पर आज हूं। और यकीन नहीं है तो बहुत सारे लोग हैं भी जिनको हम लोग इस बिजनेस को स्टार्ट करने से पहले बताए थे, फिर स्टार्ट होने के बाद बताए, फिर गाड़ी आने के बाद बताए, घर आने के बाद बताए, जमीन खरीदने के बाद बताए, दस हजार से लेके एक लाख के बीच में बताए, पांच लाख के बीच में बताए, चालीस लाख हो जाने पर बताए, पचास लाख हो जाने पर बताए, सत्तर लाख हो जाने पर बताए, और आज भी बता रहे हैं। उन्होंने नहीं किया तो कहां पहुंच गए? वो नहीं किए तो कहां पहुंच गए? जहां है वही है। तो आपको भी इस बात से अंदाजा लगाना है, अगर आज आप लिस्ट नहीं बनाओगे, आज अगर आप फोटो नहीं चिपकाओगे, आज अगर आप लोगों को प्लान नहीं दिखाओगे, आज अगर आप फॉलो अप नहीं करोगे, कहां रहोगे? जहां वहीं रहोगे। लेकिन अगर एक एक्स्ट्रा करने लग गए तो आप भी ऊपर जा सकते हो। तो thank you very much.